भारत वर्सेस एगलेंड के बीच दूसरे टेस्ट मुकाबले में कप्तान रोहित सर्मा काया तुफान ऐसी ताबड तोड़ विस्पोटक बल्लेबाजी से मैदान पर मचाया कहर की तोड़ दिया 200 साल पुराना रिकॉर्ड क्रिकट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदूलकर महंदर सिंग धोनी ने जब एतनी घातक विस्पोटक रोहित सर्मा की बल्लेबाजी देखी तो उन्होंने भी खड़े होकर के सलाम ठोका रोहित सर्मा विराट को इलिए सस्वी जेस्वाल की तुफानी विस्पोटक बल्लेबाजी का पूरा का पूरा लाइब हाइलाइट रोमांचक मुकाबला दिखाएंगे बस आप लोगों से छोटी सी रिक्वेश्ट है अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज सुरू से लेकर अंत तक देखते रहे हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिचिए और वीडियो को दिल से एक लाइक जरू कर देना पूरा का पूरा हाइलाइट मुकाबला दिखाएंगे कप्तान रोही सर्मा पहले टेस्ट के मुकाबले में पूरी तरीके से फ्लॉप रहे थे रोही सर्मा ने पहले ही ओवर पर छक्का लगा दिया पहले ही एक ओवर में आप सभी को बताने हैं आप 31 रंठोंग डाले जहां पर सस्वी जेस्वाल ने दूसरे ओवर में दो छक्के लगा तार दो चोके जर दिये SSW जेस्वाल रोही सर्मा की घातक विस्पोटक बल्लेभाजी ने दूसरे टेस्ट के मुकाबले में इतनी तूफानी विस्पोटक बल्लेभाजी की कि हर एक गेंदबाज के परकच्चे उड़ने लगे इगलेंड के घातक से घातक विस्पोटक गेंदबाजों को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर यहाँ पर मैदान पर हो क्या रहा है रोही सर्मा और सस्वी जेस्वाल की तावर्टोड विस्पोटक बल्लेबाजी मैदान पर ऐसा कहर बरसा रही थी ऐसा लग रहा था कि तूफान आ गया हो यहाँ पर विकट कीपर के अल्रावल और रविंद जड़ेजा ने पहले टेस्ट मुकाबले में तावर्टोड विस्पोटक बल्लेबाजी की थी इगलेंड के घातक से घातक विस्पोटक गेंद माजी ने सोचा कि रही सर्मा को पहले टेस्ट मुकाबले की तरह यहाँ पर 24-30 रन तक आउट कर देंगे लेकिन साइध है उनकी जो गलत फेमी उनी पर भाड़ी पढ़ गई रोही सर्मा ने हर एक बॉल पर चो का छक्का जड़ना शुरू कर दिया और यहाँ पर आप सभी को बता दें कि 24 में ओवर्व रोही सर्मा ने 6 गंदों पर लगातार 6 चक्के जड़ दिये जहाँ पर युवराज सिंका भी वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया लेकिन मैं आप सभी को बता दें भारती टीम को काफी बड़ा जटका लगया 25 में ओवर की दूसरी वॉल पर जब घाते बिसपोटक बल्लेबाज रोही सर्मा के साथ दे रहे थे लेकिन यहाँ पर हिटमन रोही सर्मा फिर आउट हो गए आप सभी को बता दें यहाँ पर 27 में ओबर की चौती बल पर रोही सर्मा केच आउट जब हुए 26 रनों की नाबाद पारी खेली थी और रविंद्र जड़ेजा ने 87 रें ठोके थे विराट कोईल ने कापी अच्छी बैतरिन बल्लेबाजी कि और 61 रनों की नाबाद पारी खेली जहाँ पर विराट कोईली भी आप सभी को बताते हैं कि पच्पन में ओवर की चौती बॉल 26 रनों की नाबाद पारी खेली और यह भी पाविलिन का रास्ता देख गए लेकिन अभी मैदान पर एक साब बल्लेबाज था जिसने मैदान पर आते ही सभी गेंदवाजों के पर खच्चे उड़ाने सुरू कर दिये जी हम बात करने वाले हैं रविंद्र जड़ेजा की र इस बार दूसरे टेश्ट मुकाबले रविंद्र जड़ेजा ने तावर तोड विस्पोटक बल्लेबाजी से मैदान पर इसा कहर बरसाया कि हर एक गेंदवाज के पर खच्चे उड़ा दिये रविंद्र जड़ेजा और विकट कीपर के अल्लाहूल की बल्लेबाजी देख और रविंद्र जड़ेजा भी पच्च पर नट ठोक चुके थे लेगिन भारती टीम को काफी बड़ा जटका लगया जब विकट कीपर जैसे कुकार विस्पोटक बल्लेबाज फिर आठानवे रन बनाकर के आउट हुए लेगिन सिर्फ दो रन ऐसे कम रहे थे अपने सतक म लेगिन यापर भारती टीम को काफी बड़ा जटका लगया जब विकट कीपर के लाउल आउट हुए लेगिन फिर भी हम उनके सतके पारीज बानेगे क्योंकि सिर्फ दो ही रन कम रहे गे जब विकट कीपर के लाउल आउट हुए तो यहाँपर घाते विस्पोटक बल्ले लाजी की और पहला टेस्ट मकाबला हैने की वर्म मकाबला भारती टीम ने जीत लिया